फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे keyboard shortcut keys के बारे में। ये जो शॉर्टकट कीज़ हैं, नॉर्मली हम सभी computer users को जानना ज़रूरी होता है। अगर आप अपने कंप्यूटर को अच्छे तरीके से यूज़ करना चाहते हैं तो इन सभी शॉर्टकट कीज़ को याद कर लें और इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं और आज का सबसे पहला शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस टी। जी हाँ, ये कंट्रोल प्लस टी क्यों यूज़ किया जाता है और क्यों इतना ज़्यादा ज़रूरी है, चलिए देखते हैं गूगल पर चलकर। यहाँ जब हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे टैब्स हमारे ओपन होते हैं और हमें बहुत सारे टैब ओपन करने की ज़रूरत पड़ती है, तो अगर आप keyboard से न्यू टैब ओपन करना चाहते हैं, सपोज़ मैं यहाँ पर हूँ और एक न्यू टैब यहाँ पर ओपन करना चाहता हूँ, तो नॉर्मली हम लोग प्रेस करेंगे कंट्रोल टी। कंट्रोल टी से न्यू टैब ओपन होता चला जाएगा। तो इस तरीके से प्रेस करते जाएंगे कंट्रोल टी और न्यू टैब ओपन होता चला जाएगा। अब उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि ये सब सभी टैब्स को हम लोग जो डिलीट करते हैं, तो इस तरह से आप डिलीट करते चले जाते हैं। गलती से आप उन टैब्स को भी डिलीट कर देते हैं जो वेबसाइट पर आप हैं और वो इम्पोर्टेंट टैब है या इम्पोर्टेंट वेबसाइट है, उसको गलती से आप डिलीट कर देते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ फेसबुक पर हूँ और इसको मैंने कट कर दिया, तो इन सभी टैब्स को वापस लाना है तो हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए हम लोगों को प्रेस करना चाहिए कंट्रोल शिफ्ट टी। जी हाँ, अगर आप कंट्रोल शिफ्ट को प्रेस करके रखते हैं और उसके बाद टी प्रेस करते हैं तो जो आपने रिसेंटली टैब्स को डिलीट किया था वो वापस आ जाएगा। कैसे वापस आएगा वो देखिए। जैसे हमने अभी फेसबुक को डिलीट किया था तो मैं कंट्रोल शिफ्ट और टी प्रेस करता हूँ, देखिए वापस हम लोग फेसबुक को ओपन कर लिए यहाँ पर। इसी तरह से अगर कंट्रोल शिफ्ट टी प्रेस करते चले जाएंगे तो जितने टैब्स को हमने पहले बंद किए थे उन सभी को फिर से ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर कंट्रोल टी और कंट्रोल शिफ्ट टी ये दोनों हॉट कीज़ हैं जिसे आप ज़रूर याद रखें। कभी भी वेबसाइट पर ओपन करके कुछ भी पढ़ रहे हो या काम कर रहे हो तो कंट्रोल शिफ्ट टी कर सकते हैं अगर वो गलती से डिलीट हो गया या वहाँ से हट गया तो। अब हम लोग चलते हैं दूसरे शॉर्टकट कीज़ की तरफ। जो दूसरा शॉर्टकट की हमारा है वो है बुक मार्क के लिए। नॉर्मली किसी भी वेबसाइट पर जो आपके लिए इम्पोर्टेंट होता है या उसे आप बार-बार यूज़ करना चाहते हैं तो क्या करते हैं, उसे बुक मार्क कर लेते हैं। जैसे आप किसी यूट्यूब चैनल पर कोई भी वीडियो देख रहे हैं और वो वीडियो आपको अच्छा लगता है तो उसे क्या करते हैं, आप सब्सक्राइब कर लेते हैं यहाँ पर से क्लिक करके। उसी तरह से अगर आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं और वो वेबसाइट आपको बार-बार ज़रूरत पड़ती है ओपन करने की, जैसे फेसबुक हम लोगों को बार-बार ज़रूरत पड़ती है, ट्विटर ज़रूरत पड़ती है बार-बार, इसी तरह की कोई भी वेबसाइट है, हो सकता है यूट्यूब भी बार-बार ज़रूरत पड़ती है, तो उन सभी को हम लोग बुक मार्क कर लेते हैं। तो बुक मार्क करने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा कंट्रोल प्लस डी। जी हाँ, कंट्रोल प्लस डी अगर प्रेस करते हैं तो वो वेबसाइट आपके कंप्यूटर में बुक मार्क हो जाएगा और उसे बाद में जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप उसे ओपन कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो देखिए। अब जैसे हम लोग यहाँ पर अमेज़न की वेबसाइट पर हैं और हमें इसकी ज़रूरत बार बार पड़ती है तो इसे बुक मार्क कर लेंगे तो कंट्रोल डी प्रेस करिए आप यहाँ से और डन कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर दिखना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर जितनी भी वेबसाइट्स आपको दिखेंगी ये सभी बुक मार्क्स होती हैं। अब इन सभी बुक मार्क्स अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है या आपने बुक मार्क्स किया है वो कहीं छुप गया है तो वो कैसे देखेंगे, उसका जो शॉर्टकट है कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी। अगर आप control shift plus B press करेंगे तो बुक मार्क्स ओपन हो जाएगा। कैसे ओपन होगा वो देखिए। जैसे ये मेरा ऑलरेडी ओपन है, अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट और बी प्रेस करता हूँ तो ये कहीं ढक जाएगा इस तरह से। आपको दिखाई नहीं दे रहा है कि हमने बुक मार्क्स कौन-कौन से वेबसाइट को कर रखा है, लेकिन जैसे ही आप कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करेंगे ये बुक मार्क्स ओपन हो जाएगा इस तरह से। तो कंट्रोल शिफ्ट बी से इसे ढक भी सकते हैं और कंट्रोल शिफ्ट बी से इसे ओपन भी कर सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कंट्रोल डी से आप बुक मार्क करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट बी से इसे ढक सकते हैं या इसे ओपन कर सकते हैं। अब उसके बाद इसकी हिस्ट्री में जाना है, यानी हो सकता है कि यहाँ पर बहुत सारे वेबसाइट्स को आपने बुक मार्क्स कर लिया है लेकिन स्क्रीन में जगह तो काफ़ी कम है और इसकी पूरी हिस्ट्री में आप जाना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर वेबसाइट को यहाँ से हटाना चाहते हैं तो आप कैसे हटाएंगे, क्या करेंगे, उन चीज़ों के लिए आप प्रेस करेंगे कंट्रोल शिफ्ट ओ। जब आप कंट्रोल शिफ्ट ओ प्रेस करेंगे तो आप उन सभी बुक मार्क्स के हिस्ट्री में जाकर देख सकते हैं कि हमने कितने वेबसाइट्स को बुक मार्क्स कर रखा है। कैसे करेंगे वो देखिए। मैं यहाँ से प्रेस करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट ओ, तो ये देखिए हमारे पास बुक मार्क्स से रिलेटेड जितने भी वेबसाइट्स को हमने यहाँ पर बुक मार्क्स किया था वो सभी यहाँ पर ओपन हो गया है। अब अगर मैं किसी एक को पर्टिकुलरली किसी एक पर कुछ भी सेटिंग्स करना चाहता हूं तो यहाँ पर क्लिक करके हम लोग एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, ओपन इन न्यू टैब्स कर सकते हैं, कुछ भी करना है यहाँ पर कर सकते हैं। इसका यूआरएल कॉपी करना है तो आप यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम लोगों ने जितना भी कंप्यूटर के ये शॉर्टकट कीज़ देखे इन सभी को आप याद कर लें और इसकी प्रैक्टिस शुरू कर दें। और इसी तरह के वीडियोस अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और किसी तरह का कुछ डाउट है, किसी तरह का कुछ क्वेरीज है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिए, मैं उसका सॉल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ को लेकर आऊँगा, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.